नमस्कार, आज के वीडियो में आपका स्वागत है। Initial Public Offering यानी IPO का नाम आपने जरूर सुना होगा। IPO Investment का एक सेफ मेथड है, खासकर Retail Investors के लिए। कोई भी कंपनी जब market में लिस्ट होना चाहती है तो उसे IPO लॉन्च करना होता है, लेकिन किसी भी कंपनी को IPO लॉन्च करने से पहले बहुत सारे स्टेप्स को पूरा करना होता है, जैसे DRHP File करना, Lead Manager सेलेक्ट करना, कंपनी की वैल्यूएशन तय करके IPO का Price Band फिक्स करना वगैरह। इन सभी कामों में बहुत सी Unclarity और अनसर्टेनिटी होती है। इसके अलावा कई बार market कंडीशंस की वजह से भी कंपनीज को अपना प्लान चेंज करना पड़ता है, जैसे कि पिछले साल कोविड की वजह से बहुत सारी कंपनीज को करना पड़ा था। इन्हीं रीजन से कंपनीज फंड कलेक्ट करने के लिए कम रिस्की मेथड सर्च कर रही हैं और उनके सर्च का सोल्यूशन है SPAC. आपके मन में बहुत से सवाल आ रहे होंगे, जैसे SPACs क्या है, ये कैसे काम करता है और क्या ये एक अच्छा Investment ऑप्शन है। चलिए जानते हैं। इस साल की शुरुआत से SPACs की वॉल स्ट्रीट पर चर्चा शुरू हुई। आपको बता दें कि BuzzFeed, Vice Media, Bustle Media Group जैसी मीडिया फर्म्स फंड कलेक्ट करने के लिए SPACs के रास्ते पर चलने की प्लानिंग कर रहे हैं। सिर्फ मीडिया फर्म्स ही नहीं बल्कि दूसरी इंडस्ट्रीज भी फंड कलेक्ट करने के लिए इस नए कॉन्सेप्ट से फंड कलेक्ट करने की प्लानिंग कर रहे हैं। SPAC यानी स्पेशल पर्पस एक्विजिशन कंपनी एक नॉन ऑपरेटिंग कॉर्पोरेशन है जिसे इन्वेस्टर्स द्वारा IPO से फंड कलेक्ट करने के मोटिव से बनाया गया है। इस मेथड द्वारा कलेक्ट फंड का इस्तेमाल आगे किसी दूसरी कंपनी के एक्विजिशन के लिए किया जाता है। SPAC के सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में से एक जो आपको पता होना चाहिए वो ये है कि IPO प्रोसेस द्वारा जो भी फंड कलेक्ट किया जाता है उसे तब तक एक ट्रस्ट में रखा जाता है जब तक कि सिलेक्टेड कंपनी को अक्वायर नहीं कर लिया जाता। लेकिन अगर किसी रीजन से एक्विजिशन में देरी हो जाती है तो ब्रोकर और बैंक चार्जेस का चार्ज लेने के बाद फंड का पैसा इन्वेस्टर को वापस कर दिया जाता है। रीसेंट एग्जाम्पल्स में एक ग्रुप नाइन मीडिया का है जिसने पिछले साल दिसंबर में अपना SPAC शुरू किया और 15 जनवरी को पब्लिक हो गया। जल्दी ही ग्रुप नाइन मीडिया द्वारा दूसरी मीडिया फर्म्स को एक्वायर करने की भी उम्मीद है। इसके अलावा अगर रिपोर्ट्स पर विश्वास किया जाए तो SPAC कॉन्सेप्ट के तेजी से ग्रो करने का अनुमान है। अगर आप सोच रहे हैं कि SPAC का कॉन्सेप्ट market में नया है तो हम आपको बता दें कि ये सच नहीं है। SPAC का कॉन्सेप्ट लगभग 40 साल पहले शुरू हुआ था। अनफॉर्चुनेटली ये कुछ टाइम के लिए गायब हो गया जब कुछ लोगों ने SPACs बनाकर इन्वेस्टर्स को धोखा दिया। इस तरह की घटनाओं के बाद SPAC पर लोगों का विश्वास कम हो गया और फाइनली ये कंसेप्ट फीका पड़ गया। लेकिन साल 2020 आया और SPAC का कॉन्सेप्ट फिर से जोर पकड़ने लगा। एक रिपोर्ट के अकॉर्डिंग पिछले साल टोटल 248 SPAC IPO लॉन्च किए गए थे। चलिए बात करते हैं SPAC के मेजर कैरेक्टरिस्टिक्स की। SPAC का कोई कमर्शियल ऑपरेशन नहीं है क्योंकि ये एक शेल कंपनी है और किसी भी प्रोडक्ट या सर्विस में डील नहीं करती है। SPAC के पास सिर्फ एक एसेट वो फंड है जो इसके IPO के माध्यम से कलेक्ट किया जाता है।
Generally SPAC institutional investors, financial market के प्रोफेशनल्स, हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल्स के हेज फंड द्वारा बनाया है। SPAC को ब्लैंक चेक कंपनी भी कहा जाता है। चलिए बात करते हैं कि SPAC कैसे काम करता है। SPAC की डेफिनेशन को बेहतर तरीके से समझने के लिए आपको स्पेशल पर्पस एक्विजिशन कंपनी के काम को समझना जरूरी है। पूरे प्रोसेस को मेनली तीन पार्ट्स में डिवाइड किया जा सकता है। आइए सभी पार्ट्स के बारे में डिटेल में जानते हैं। सबसे पहले बात करेंगे इन्वेस्टर्स की भूमिका के बारे में। SPAC का गठन तब शुरू किया जाता है जब हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल्स या एक्सपीरियंस बिजनेसमैन का एक ग्रुप इनिशियल लेवल पर जरूरी फंड को कलेक्ट करने के लिए एक साथ आते हैं और बदले में उन्हें SPAC में एक फिक्स परसेंटेज स्टेक मिलता है। इन बिजनेस एग्जीक्यूटिव्स को SPAC का फाउंडर भी कहा जा सकता है। बिजनेस एग्जीक्यूटिव्स जो अपने पैसे SPAC में लगाते हैं वो आमतौर पर अपने रिलेटेड फील्ड्स के एक्सपीरियंस लोग होते हैं और market में इनका अच्छा नाम होता है। आप सोच रहे होंगे कि इन बिजनेस एग्जीक्यूटिव्स का अच्छा नाम होना क्यों जरूरी है, है ना? ऐसा इसीलिए है क्योंकि SPAC सिर्फ एक शेल कंपनी होती है, यानी ऐसी कंपनी जो सिर्फ पेपर्स में होती है। इसीलिए इन्वेस्टर्स की इमेज या नाम दूसरे इन्वेस्टर्स को अट्रैक्ट करने के लिए मेन फैक्टर की तरह काम करता है। अगर कुछ जाने माने चेहरे या नाम SPAC से जुड़े होते हैं तो ये इन्वेस्टर्स की कम्युनिटी के बीच ट्रस्ट बनाता है। अगला स्टेप आता है कि बनाई गई शेल कंपनी या SPAC का IPO लॉन्च करना। शेयर्स को पब्लिक करने के लिए SPAC की टीम Investment बैंक को हायर करती है। Investment बैंक IPO के पूरे प्रोसेस को हैंडल करते हैं और अपने द्वारा प्रोवाइड की जाने वाली सर्विस के बदले में वो कुछ अमाउंट चार्ज करते हैं। इसके अलावा IPO प्रोसेस द्वारा जो शेयर्स ऑफर किए जाते हैं वो आमतौर पर एक यूनिट प्राइस पर अवेलेबल होते हैं। याद रखें, SPAC एक नॉन ऑपरेशनल कंपनी है, इसीलिए इसके IPO प्रोस्पेक्टस में परफॉर्मेंस हिस्ट्री की ज्यादा जानकारी नहीं होती। किसी भी SPAC IPO के प्रोस्पेक्टस का मेन फोकस स्पॉन्सर्स पर होता है। फाइनली जो भी पैसा IPO प्रोसेस से उठाया जाता है उसे एक ट्रस्ट अकाउंट में कलेक्ट कर लिया जाता है और इसे तब तक नहीं छुआ जाता जब तक एक्विजिशन के लिए कोई सूटेबल प्राइवेट कंपनी नहीं मिलती। अब बात करते हैं एक्विजिशन के लास्ट स्टेप की। एक बार जब किसी कंपनी को अक्वायर करने के लिए रिक्वायर्ड फंड IPO प्रोसेस द्वारा जमा कर लिया जाता है तो बिजनेस एग्जीक्यूटिव्स या SPAC स्पॉन्सर्स का ग्रुप एक अच्छी कंपनी को खोजने में अपना टाइम देते हैं। एक्विजिशन के लास्ट स्टेप में SPAC फाउंडर्स या स्पॉन्सर्स के बीच वोटिंग होती है ताकि एक्विजिशन डील के बारे में उनका व्यू पता चल सके। एक्विजिशन पूरा होने के बाद SPAC फाउंडर्स या स्पॉन्सर्स के पास दो ऑप्शंस होते हैं। पहला, अपने SPAC शेयर्स को रिडीम करके प्रॉफिट बुक करना या दूसरा, अपने SPAC शेयर्स को न्यूली अक्वायर्ड कंपनी के शेयर्स में बदलने का। अगर किसी वजह से एक्विजिशन प्रोसेस कंप्लीट नहीं हो पाता या SPAC स्पॉन्सर्स को अक्वायर करने के लिए कोई सही कंपनी नहीं मिलती, तब SPAC खत्म हो जाता है और IPO से कलेक्टेड फंड इन्वेस्टर्स को वापस कर दिया जाता है। चलिए अब बात करते हैं कि SPAC क्यों पॉपुलर हो रहा है।
जैसे कि शुरुआत में हमने आपको बताया कि SPAC IPO पिछले साल से वॉल स्ट्रीट और दुनिया के दूसरे हिस्सों में चर्चा का विषय बन गया है। अब आप शायद सोच रहे होंगे कि जब हमारे ट्रेडिशनल आईपीओज हैं तो SPAC IPO की पॉपुलैरिटी क्यों बढ़ रही है? तो चलिए जानते हैं। वैसे तो इस क्वेश्चन का कोई फिक्स आंसर नहीं है कि ज्यादातर कंपनीज अचानक IPO द्वारा पब्लिक होने की बजाय फंड कलेक्ट करने के लिए SPAC ऑप्शन क्यों चुन रही हैं। लेकिन इसके पॉसिबल रीजंस की बात करें तो पिछले कुछ सालों में वी वर्क जो एक यूनिकॉर्न है, जैसे कई ट्रेडिशनल आईपीओ बुरी तरह फेल हुए हैं। वी वर्क के लिए स्थिति इतनी खराब हो गई है कि market में इसके वैल्यूएशन और रेपुटेशन को बुरी तरह इफेक्ट किया है। SPAC IPO के साथ इन्वेस्टर्स पर प्रेशर पूरी तरह से कम हो जाता है, क्योंकि SPAC जो पब्लिक होता है वो एक रियल कंपनी नहीं है, ना ही इसकी कोई ऑपरेशनल या परफॉर्मेंस हिस्ट्री होती है। इसीलिए इन्वेस्टर्स के पास एनालिसिस करने के लिए कुछ भी नहीं होता और वो मेनली SPAC स्पॉन्सर्स के नाम और market में उनकी रेपुटेशन पर अपना दाव लगाते हैं। और ज्यादातर रिस्की इंडस्ट्रीज जैसे मीडिया से रिलेटेड कंपनीज SPAC का रास्ता चुनती हैं। चलिए अब बात करते हैं SPAC के कंक्लूजन पर। 2020 में जहां कई पॉपुलर इन्वेस्टर्स और मीडिया इंडस्ट्री के लोगों ने SPAC IPO लॉन्च किया, वहीं दूसरे आगे ऐसा करने की प्लानिंग कर रहे हैं। आपको बता दें कि ex NBA basketball player Shaquille O'Neal Disney के तीन फॉर्मर एग्जीक्यूटिव के साथ एक SPAC बनाने की प्लानिंग कर रहे हैं। SPAC से वो टेक और मीडिया इंडस्ट्री से जुड़ी कंपनीज को एक्वायर करेंगे। हालांकि SPAC IPO का कंसेप्ट लगातार पॉपुलर हो रहा है और 2021 में इसके और तेजी से बढ़ने की उम्मीद है, लेकिन इसमें जो लोग विश्वास नहीं करते हैं वो आज भी SPAC IPO को क्रिटिसाइज करते हैं। SPAC में Investment करने के लिए आपके और हमारे जैसे रिटेल या इंडिविजुअल इन्वेस्टर्स को शायद ज्यादा मौका ना मिले। इसके अलावा ऐसे बहुत से SPACs हैं जो market में अंडर परफॉर्म्ड हैं और कई लोग मानते हैं कि SPAC का ट्रेंड जल्द ही आउट ऑफ फैशन हो जाएगा। हालांकि ड्राफ्ट किंग्स और वर्जिन गैलेक्टिक जैसे कुछ SPACs हैं जिन्होंने शानदार परफॉर्म किया है, लेकिन अगर आप पिछले पांच से छह सालों के डेटा पर नजर डालें तो खबर बहुत अच्छी नहीं है, क्योंकि 2015 से 2020 के बीच SPACs द्वारा इन्वेस्टर्स को जो एवरेज रिटर्न मिला है वो उन कंपनीज द्वारा दिए गए रिटर्न से कम है जो ट्रेडिशनल IPO मेथड से market में लिस्ट हुई हैं। इसीलिए हम ये भी नहीं कह सकते कि SPAC कंसेप्ट का फ्यूचर बहुत ज्यादा अच्छा है। आज की ये वीडियो यहीं खत्म होती है। ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट्स करके बताएं और वीडियो पसंद आई तो लाइक जरूर करें। हमसे जुड़े रहने के लिए थैंक यू।